हेलो दोस्तों, आज डिस्कशन करेंगे पार्ट्स ऑफ speech के बारे में। दोस्तों, parts of speech पूरे एट होते हैं, यानी आठ होते हैं: noun, pronoun, verb, adjective, adverb, preposition और कंजक्शन। अब और interjection. Parts of speech ये इंडिकेट्स करते हैं how the word functions in meaning as well as grammatically within the sentence. इसका मतलब है कि सेंटेंस में कैसे कोई भी वर्ड ग्रामेटिकली वर्क करता है। अर्थात जब भी हम कोई सेंटेंस लिखते हैं तो कौन सा वर्ड कहाँ पर लिखना है ये हमें parts of speech बतलाता है। जैसे आपने अगर लिखा Ram is a good boy, तो यहाँ पर राम नाउन है, is verb, good adjective है, बॉय नाउन है। तो ऐसे करके सेंटेंस बनते हैं। चलिए दोस्तों, बात करते हैं अब इसके भेद के बारे में, यानी इसके टाइप्स कितने होते हैं। तो these are flowing, ये कुछ इस तरह से होते हैं: noun, pronoun, adjective, verb, adverb, preposition, फिर कंजक्शन इसके बाद है, उसके बाद आपका लास्ट में है इंटरजेक्शन। दोस्तों अगर हम बात करें नाउन की, तो नाउन क्या होता है? नाउन जितने भी नेमिंग वर्ड होते हैं वो नाउन होते हैं। प्रोनाउन नाउन के बदले हैं तो वो प्रोनाउन होते हैं। और एडजेक्टिव जो नाउन और प्रोनाउन की क्वालिफाइज करता हो, यानी विशेषता बतलाता हो। Verb it is a action word, जो एक्शन करता हो, जैसे मैं आप क्या खाए हो, क्या पिए हो, एक्सेट्रा एंड एक्सेट्रा। एक तरह से हम इसे और भी समझा सकते हैं। आप समझ लो कि नाउन जो है as a father of parts, मतलब ये grammar का है। मतलब अगर नाउन नहीं रहे ना तो कोई भी आप ग्रामेटिकल चीज़ को सॉल्व ही नहीं कर पाओगे, मतलब बना ही नहीं पाओगे। तो नाउन बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है पूरे grammar में। आप इसके बिना तो इमेजिन नहीं कर सकते हो grammar को। प्रोनाउन इसी का भाई ये समझ लो आप, नाउन के जो बदले आ रहा है उसे प्रोनाउन कहते हैं, और दोनों की विशेषता बतलाने वाले को एडजेक्टिव कहते हैं। वर्ब जो एक्शन वर्ड में होते हैं, एडवर्ब जो वर्ब की विशेषता बतलाता हो, एंड प्रीपोजिशन जो ठीक नाउन के पहले आता हो, जैसे ऑफ हो गए, विच हो गए, बहुत सारे हैं, ऑन है, एट है, इन है, वगैरह वगैरह। और कंजक्शन जो सेंटेंस को और वर्ड को आपस में कनेक्ट करके रखता हो, मतलब जोड़ने का काम करता हो, है ना, जो जोड़ने का काम करते हो उसे क्या बोलते हैं हम लोग, कंजक्शन। और इंटरजेक्शन किसे कहते हैं दोस्तों?
इंटरजेक्शन कहते हैं, समझो कि एक तरह से ये फैमिली है और noun, pronoun, adjective, verb, adverb, preposition और कंजक्शन एक तरह से फैमिली है और इस फैमिली में कभी ना कभी कुछ ना कुछ होता रहता है ना। तो जो कुछ ना कुछ होता रहता है, जैसे मैं कहना का मतलब है कि जैसे आपके फैमिली में कुछ ना कुछ होते रहता है, कभी दुख कभी सुख का होना, कभी कुछ कुछ खुशियाँ नए तरीके से आना, तो वो चीज़ें को जो हम एक्सप्रेस करते हैं तो by the help of interjection, जैसे अल्लास, ओह, आ, yippee, bravo, these all are indicates in interjection. दोस्तों, तो ये parts of speech किसी भी सेंटेंस को बनाने में बहुत ज़्यादा मदद करती है। अब हमें ये देखना है कि इन सारे वर्ड का इस्तेमाल हम किस ढंग से कर सकते हैं। इसके लिए दोस्तों हमें सबसे पहले जानना होगा कितने सेंटेंस होते हैं, टाइप्स ऑफ सेंटेंस, ये डिस्कशन करेंगे हम लोग अगले न्यू वीडियो के साथ। जय हिंद दोस्तों, मिलते हैं नए वीडियो में।